Hello everyone, welcome back to your own channel market analysis. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं nifty 50 और bank nifty में क्या कुछ लेवल्स आगे चल के देखने को मिल सकते हैं। एंड दोस्तों इसके अलावा हम बात करने वाले हैं कुछ intraday एंड स्विंग स्टॉक जिनमें एक अच्छी खासी मोमेंटम हमें आगे चल के देखने को मिल सकती है। तो बने रहिए इस वीडियो पे एंड तक। चलिए स्टार्ट करते हैं। वेल, दोस्तों कहना चाहूँगा बहुत ही मेहनत करके, बहुत ही एफर्ट करके मैं स्टॉक्स को सेलेक्ट करके लेके आता हूँ और वीडियो बनाता हूँ। तो आप सभी से मेरी एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है। ओके, तो अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों nifty 50 के बारे में। देखो nifty 50 की अगर मैं बात करूं, ये वाली जो रेंज है ना, ये रेंज थी करीब पाँच परसेंट, ठीक है। अब पाँच परसेंट ही यहाँ पे हमें क्या मिलना था, हमें टारगेट मिलना था और वो ऑलमोस्ट दोस्तों अचीव हो चुका है। जो टारगेट था चौबीस पाँच सौ का था और आज इसने जो हाई लगाया दोस्तों चौबीस चार सौ अड़तालीस के आसपास का हाई लगाया है। तो ऑलमोस्ट हमारे जो टारगेट है दोस्तों वो अचीव हो चुके हैं। अब आगे देखते हैं मार्केट क्या इसको कंटिन्यूशन रखेगी या फिर यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। तो कहना चाहूँगा दोस्तों जब तक ये बजट नहीं आ जाता तब तक तो मार्केट को एक ही जगह सस्टेनेबल रखा जाएगा। उसके बाद मार्केट जो है अपनी डायरेक्शन पकड़ेगी, या तो अपर साइड में या फिर नीचे की साइड में। ना दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं nifty बैंक के बारे में। जैसा कि आप देख पा रहे हैं एक बड़े चैनल को ब्रेक करके दोस्तों एक छोटा चैनल बना दिया bank nifty ने। एक छोटे चैनल में अभी जो है ये ट्रेड करा रहा है, तो जिस भी साइड ब्रेक करेगा फिर आपको एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिलेगा। बेसिकली आप देख सकते हैं इस वाले जो चैनल में ये बिल्कुल नीचे के लेवल पर ट्रेड करा रहा है, या तो ये निकल के इस वाले हाई को ब्रेक करेगा 52,800 को अगर अपर साइड में ब्रेक करेगा तो आपको फिर नए हाइज आपको दिखाई देंगे यहाँ पे, जो कि 53,500 तक के लेवल्स इजीली दिखाई पड़ सकते हैं। अदरवाइज दोस्तों आपको क्या देखने को मिल सकता है, अगर ये यहाँ पे सस्टेन नहीं हो पाता है फिर ब्रेक करता है तो फर्स्ट टारगेट नीचे की तरफ 51,900 एंड then इसको भी ब्रेक करेगा तो फिर आपको वापस से इस जोन में ये घुस जाएगा। हो सकता है फिर वापस से नीचे आते हुए दिखाई पड़ जाए इस ट्रेंड लाइन तक। ना दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कुछ ऐसे स्टॉक्स जो हमने रिसेंटली आपको स्टडी कराए थे, उनमें क्या कुछ मोमेंटम हमें देखने को मिली है और कौन सा आज का बेस्ट परफॉर्मर हमारा stock रहा है intraday में, उसके बारे में भी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहला stock है दोस्तों बजाज हेल्थ केयर। आप इसको देख सकते हैं, इस जगह पे स्टडी कराया था, बहुत अच्छा रिटर्न यहाँ पे दे चुका है, करीब 400 प्लस का हाई यहाँ पे लगा चुका है। तो I hope आपने इसको गेनफुली एंजॉय किया होगा। नेक्स्ट stock दोस्तों आपको याद होगा मैंने आपको स्टडी कराया था इस जोन के आसपास, ठीक है। उसके बाद कल फिर से मैंने आपको स्टडी कराया था जब ये यहाँ पे था, मैंने ये बोला था आपसे कि ये जो रेजिस्टेंस जोन है ये इसने ब्रेक कर चुका है और इसमें अब मोमेंटम जो है अच्छी खासी देखने को मिल सकती है। और आज के दिन दोस्तों इसने intraday में करीब 16% का रिटर्न यहाँ पे बना के दिया हुआ है। तो I hope आपने इसके पीछे का लॉजिक समझा होगा एंड इसको गेनफुली एंजॉय किया होगा।
नेक्स्ट ओके दोस्तों जुबिलेंट इनग्रेविया, आप देख सकते हैं दोस्तों, इसको मैंने स्टडी कराया था करीब इस जोन के आसपास, ठीक है। तब यहाँ पे एक अच्छा मोमेंटम आया था, फिर से यहाँ पे क्या हुआ, प्रॉफिट बुकिंग आई है। लेकिन आज के दिन दोस्तों हमने अपने intraday वाले जो मेंबर्स हैं जिन्होंने कोर्स को बाय किया हुआ है उनकी स्टडी चल रही है, तो उनको मैंने ये चार्ट शेयर किया था 564 पे, ठीक है। उसके बाद जो इसने हाई लगाया दोस्तों 605 का लगाया, तो उनको बहुत अच्छा सीखने को मिला इसमें और उन्होंने इसको एंजॉय भी किया और इसमें जो लॉजिक था वो भी मैंने उनको बताया कि किस वजह से ये intraday में मोमेंटम आई है। तो ओवरऑल आज का दिन हमारा बहुत ही बेहतरीन रहा। नेक्स्ट stock दोस्तों आपको याद होगा मैंने करीब आपको एक महीने पहले आपको ये स्टडी कराया था जयश्री टी। इस समय ये जो है यहाँ पे ट्रेड करा रहा था और इसको ब्रेक करने की कोशिश कर रहा था। आज आप देख सकते हैं क्या अच्छा ज़बरदस्त मोमेंटम यहाँ पे दिखाया है इसने। आज आज में दोस्तों काफ़ी अच्छा मोमेंटम दिखाया है, बट यहाँ पे इसने क्या किया है, एक रेजिस्टेंस लिया है और वापस यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग हमें देखने को मिली है ना। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कुछ और नए बेहतरीन स्टॉक्स के बारे में जिनमें एक अच्छी खासी मोमेंटम आपको देखने को मिल सकती है। सबसे पहला stock है दोस्तों MRPL, इसको आप स्टडी कर सकते हैं। बेसिकली आप देख सकते हैं दोस्तों जो इसने हाई लगाया था वो करीब 280 के आसपास का हाई लगाया हुआ है, ठीक है। उसके बाद इसमें रिट्रेसमेंट आती है, फिर कोशिश करता है, फिर नहीं जा पाता, फिर से प्रॉफिट बुकिंग आ जाती है, फिर गिर जाता है, ठीक है। फिर अब कोशिश कर रहा है दोबारा से निकलने की, तो अगर ये यहाँ पे निकल जाता है तो फिर एक ज़बरदस्त मोमेंटम यहाँ पे हमें दिखा सकता है, तो इसको आप अपने एंड पे स्टडी कर सकते हैं। नेक्स्ट ओके दोस्तों आंध्रा शुगर, ये मैंने ऑलरेडी स्टडी कराया हुआ है, आप देख सकते हैं। और अभी इसने बहुत ही अच्छी माराबुजू कैंडल यहाँ पे बनाई हुई है और आगे चल के दोस्तों इसमें जो मोमेंटम है वो कंटिन्यू हमें देखने को मिल सकती है, तो इसको भी आप स्टडी कर सकते हैं। नेक्स्ट ओके दोस्तों कैल्पियन पॉइंट्स, ये stock मैंने आपको पहले भी स्टडी कराया हुआ है और ये कई बार यहाँ पे क्या कर चुका है, कोशिश कर चुका है इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करने की, आप देख सकते हैं। आज फिर इसने फाइनली यहाँ पे ब्रेक कर दिया है और ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस था दोस्तों इसका। अब हो सकता है कल के दिन हमें एक बहुत अच्छा मोमेंटम यहाँ पे देखने को मिल जाए, या हो सकता है कल नहीं भी आए बट आगे आने वाले कुछ दिनों में एक ज़बरदस्त मोमेंटम इसमें पेंडिंग है, वो हो सकता है आगे चल के हमें देखने को मिल जाए, तो इसको भी स्टडी कर सकते हैं। नेक्स्ट ओके दोस्तों धामपुर बायो ऑर्गेनिक्स, इसको आप स्टडी कर सकते हैं। आप इसको देख सकते हैं इंस्टीट्यूशन यहाँ पे एक्टिव है। ये जो आप देख सकते हैं दोस्तों, ये आप देख सकते हैं बहुत ज़बरदस्त मोमेंटम है इसमें। आप देख सकते हैं जून के स्टार्टिंग में बहुत ज़बरदस्त यहाँ पे बाइंग हैपनिंग हुई है, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ है, यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आई है, अब ये दोबारा से निकलना स्टार्ट हो रहा है। और अगर ये दोस्तों इस वाले जोन को यहाँ पे निकालेगा जो कि 148 के आसपास का है, तो फिर से आपको जो तेज़ी है वो फ्रेश यहाँ पे तेज़ी आपको देखने को मिल सकती है, जो कि फर्स्ट टारगेट ये रहेगा एंड then उसके बाद भी ब्रेक करेगी तो आगे चल के एक अच्छा खासा मोमेंटम आपको देखने को मिल सकता है। तो इसको भी आप अपने एंड पे स्टडी कर सकते हैं। नेक्स्ट ओके दोस्तों हाईटेक कॉरपोरेशन, इसको आप देख सकते हैं काफ़ी दिन से यहाँ पे जो है नीचे कंसोलिडेशन कर रहा है। एक्चुअली पहले ये क्या कर रहा था, एक गिरावट में था, लेकिन यहाँ पे क्या हुई है, बाइंग हैपनिंग हुई है और फिर नीचे प्रॉफिट बुकिंग आई, फिर से यहाँ पे माल उठाया गया है, फिर प्रॉफिट बुकिंग आई, फिर से माल उठाया गया है। तो आप देख रहे हो मल्टीपल टाइम्स यहाँ पे जो है माल उठाया जा रहा है और इसको कहीं ना कहीं एक ब्रेकआउट लेवल पे लेके जाया जा सकता है, जो कि इसका ये वाला पोर्शन है। ये रेजिस्टेंस इसका है 247 के आसपास। जैसे ही ब्रेक करेगा एक ज़बरदस्त मोमेंटम यहाँ पे हमें देखने को मिल सकता है। Last but not the least Rain Industries. दोस्तों इसको आप अपने एंड पे स्टडी कर सकते हैं। मल्टी ईयर ब्रेकआउट यहाँ पे मेरे को देखने को मिल रहा है। ये जो ट्रेंड लाइन है ये दोस्तों काफ़ी दिन से यहाँ पे मैंने ड्रॉ की हुई है और फाइनली इसका ब्रेकआउट होने जा रहा है। अगर यहाँ पे ब्रेकआउट हो जाता है तो मोमेंटम जो है सीधा सीधा आपको फर्स्ट यहाँ पे देखने को मिलेगा, जो कि 210 के आसपास जाके ये सस्टेन करेगी, फिर एक नया फ्रेश मोमेंटम दिखा सकती है। तो इसको भी अपने एंड पे एक बार स्टडी कर सकते हैं। एंड दोस्तों लास्ट में कहना चाहूँगा, अगर आपने किसी भी स्टॉक्स में बाय या सेलिंग करनी है तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह जरूर लें, क्योंकि यह वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन पर्पज से बनाई जाती है। एंड दोस्तों अगर आप एडवांस लेवल में स्टॉक मार्केट सीखना चाहते हैं कि कैसे स्टॉक्स को सिलेक्शन करते हैं, कैसे एक बड़े मोमेंटम को कैच किया जा सकता है, तो उसके लिए दोस्तों हमने अपना कोर्स लॉन्च किया हुआ है और उसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। हमारी ऐप है, उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं और उसके बाद आप जो है उसको ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।